दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे यानोमामी जनजाति के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं कि इन दिनों यानोमामी जनजाति चर्चा में बनी हुई है, तो हम इसी पर बात करेंगे कि यानोमामी जनजाति चर्चा में क्यों बनी हुई है और ऐसा क्या हुआ जिसके चलते ये चर्चा में आई हुई है। और भौगोलिक दृष्टिकोण से इसका जो निवास स्थान है, जहाँ ये रहते हैं, उन्हें भी हम देखेंगे। तो जैसा कि हम देख रहे हैं कि स्क्रीन पे ये दक्षिण अमेरिका का मैप बना हुआ है। तो ये जो एरिया है, जो ऊपर हमें ये एरिया दिख रहा है, ये जो है यानोमामी जनजाति के रहने का स्थान है। तो ये जो हम देख रहे हैं यहाँ पे, तो ऊपर ये हमारा वेनेजुएला है और इधर हम देखें ये वाला क्षेत्र जो है ये हमारा ब्राज़ील है। और मेनली ये जो एरिया हम देख रहे हैं ये जो है वर्षा वनों का क्षेत्र है। यहाँ पर वर्षा होती है, वर्ष भर वर्षा होती रहती है और यहाँ पर सदाबहार वन पाए जाते हैं। तो ये जो एरिया है यहाँ पर यानोमामी जनजाति के लोग रहते हैं। तो यहाँ हमने देख लिया कि ये लोग रहते कहाँ हैं। अब हम आगे की बात करते हैं। तो यानोमामी जनजाति की अगर हम बात करें तो इनका जो निवास स्थान है, तो मैप में हम देख लिए हैं कि ये दक्षिणी वेनेजुएला और उत्तरी ब्राज़ील में इनका निवास स्थान है। वर्तमान जनसंख्या की अगर हम बात करें तो इनकी जो वर्तमान जनसंख्या है वह पैंतीस हज़ार से लेकर के अड़तीस हज़ार तक इनकी जनसंख्या है। अब इनकी जो भाषा है, जो भाषा ये लोग बोलते हैं वो भाषा यानोमामन है। यानोमामन भाषा ये लोग बोलते हैं। इनका जो घर होता है वो एक गोलाकार घर होता है जो बहुत बड़ा होता है और जिसे योनोस या सोबोस के नाम से जाना जाता है। अब बात यह है कि कहा जाता है कि पंद्रह हजार साल पहले ये लोग बेरिंग जलडमरू मध्य को पार करके, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, माफ़ करिएगा, बेरिंग जलडमरू मध्य को पार करके एशिया से उत्तरी अमेरिका गए थे और भ्रमण करते हुए यानोमामी लोग दक्षिण अमेरिका में चले गए थे। यानोमामी जनजातीय समाज का कोई मुखिया नहीं होता है। जैसे कि जितने समाज हैं, चाहे जनजातीय समाज हो या फिर अपना समाज हो जिसमें हम लोग रह रहे हैं, तो उनका एक मुखिया होता है जो प्रशासनिक कार्यों को देखता है। लेकिन यानोमामी जनजाति का जो समाज है इसका कोई अपना मुखिया नहीं होता है। सर्वसम्मति से ही ये लोग अपने सामाजिक निर्णय लेते हैं।
अब इनकी समस्या क्या है, कब से ये लोग समस्या का सामना कर रहे हैं, इन सब चीज़ों को भी हम देखेंगे। तो बात यह है कि 1980 के दशक के बाद से इन लोगों पर अवैध सोने की खनन करने वाले माइनरों ने हमला करना शुरू किया। बात यह है कि जहाँ ये लोग रहते हैं, मैप में हमने देखा कि जिस एरिया में ये लोग रहते हैं वहाँ सोने की खान है, वहाँ पर सोने की खान है और सोने के खनन के चलते ये लोग वहाँ से निष्कासित किए जा रहे हैं। और हम जानते हैं कि जहाँ पर खनन कार्य होता है वहाँ पर विस्फोटक इस्तेमाल किए जाते हैं। तो इन सभी कारणों से इनको जो है वहाँ से भगाया गया और इनको मारा गया। और इस प्रकार करीब चालीस हज़ार तक, यहाँ देख रहे हैं हम कि चालीस हज़ार तक यानोमामी जनजाति के लोग मार दिए गए। अब उन्नीस सौ बानवे में यानोमामी जनजाति के लोग जब विरोध करने लगे तो ब्राज़ील की सरकार ने यानोमामी पार्क की स्थापना की। मतलब ये लोग जहाँ रह रहे हैं, जो इन लोगों का क्षेत्र है, उसे संरक्षित कर दिया, जिसे कि यानोमामी पार्क के नाम से जाना गया, और वहाँ से जो माइनर थे उनको बाहर निकाल दिया। लेकिन आगे क्या होता है कि ये जो क्षेत्र है वह जंगली क्षेत्र है, दुर्गम क्षेत्र है, वहाँ लोगों का आना जाना मुश्किल है। तो अवैध रूप से जो माइनर हैं वो इस क्षेत्र में आते रहे, उनका आना जाना यहाँ पे लगा रहा, माइनरों का यहाँ आना जाना लगा रहा, वो चोरी छिपे यहाँ पर खनन कार्य करते रहे। अब बात एक और आती है कि कहा जा रहा है कि पिछले सात सालों में इनकी आबादी पाँच प्रतिशत कम कर दी गई है। इनकी आबादी जो है खनन कार्यों से और बाहरी लोगों के संपर्क में ये संक्रामक रोगों से बाहरी लोगों के संपर्क में ये लोग आ रहे हैं, जिसके चलते इन्हें संक्रामक रोगों का सामना करना पड़ रहा है। अवैध सोने की खनन करने वालों के संपर्क में आने की वजह से इन्हें संक्रामक रोगों का सामना करना पड़ रहा है। कोरोना जैसी वैश्विक महामारी का सामना भी इनको करना पड़ रहा है। जैसा कि अभी हमने सुना कि कोरोना जैसी वैश्विक महामारी में ब्राज़ील एक ऐसा देश है जिसको सबसे ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ा। तो ब्राज़ील के ही ये लोग हैं, उसी क्षेत्र में ये लोग भी रहते हैं, उत्तरी ब्राज़ील में। तो इन लोगों को भी कोरोना जैसे संक्रामक रोगों का सामना करना पड़ा।
सोने की अवैध खनन के चलते इन्हें पर्यावरणीय समस्याओं और सामाजिक संकट से जूझना पड़ रहा है। तो ये जो है इनकी समस्याएं हैं। अब इससे संबंधित कुछ चीज़ें हैं, कुछ शब्द हैं जिनको हम समझेंगे। पहला जो शब्द है हमारा यहाँ पे वो है गोल्ड ब्लड। अब गोल्ड ब्लड क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि ये लोग जिस क्षेत्र में रह रहे हैं वहाँ पर सोने की खान है और सोने की खान वहाँ पर है और सोना निकालने के लिए इन लोगों को तबाह किया जा रहा है, इनकी हत्याएं की जा रही है और ये लोग कई तरीके से अपने जान और माल का नुकसान झेल रहे हैं। इसलिए यहाँ से जो सोने का खनन हो रहा है उसे हम गोल्ड ब्लड या ब्लड गोल्ड के नाम से जानते हैं। अगला जो शब्द है वो है सर्वाइवल इंटरनेशनल। अब ये शब्द चर्चा में क्यों है? क्योंकि जो यानोमामी जनजाति के लोग हैं उनका जो वर्तमान संकट है, उनके जो वर्तमान समस्याएं हैं, उनको प्रकाश में लाने का काम ये एक संगठन है, एक संस्था है जिसे सर्वाइवल इंटरनेशनल कहा जाता है। इन्होंने ही प्रकाश में लाया है। तो ये है क्या? यह एक मानवाधिकार संगठन है जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। इसका कार्य क्या है कि यह दुर्गम स्थानों पर जहाँ पर जनजातीय लोग रहते हैं, विश्व भर की जनजातियाँ हैं, जहाँ पर सबका पहुँचना मुश्किल है, उन लोगों से संपर्क साधती है और उनके समस्याओं को सामने लाती है और उनके रक्षा करने का काम ये करती है, उन्हें प्रोटेक्शन देने का काम ये संस्था करती है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा और आप लोग इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और बने रहिए सेवियर स्टडीज़ के साथ। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।